हेलो दोस्तो आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल जोब भंडार को और साथी दबाए इस बैल आइकन को हेलो दोस्तो एक बार फिर से माप के लिए एक बड़ी भरती की अपडेट लेकर आया है इस वीडियो में हम बात करने वाला है सामाजिक कल्यान विबाग बड़ती 2021 के बारे में यहाँ पर पोस्ट है नर्थ, वाड़ भुआ है, चोकिदार एंड़ जिनके लिए 161 वेकेंसियों पर बड़ती निकली है ओल इंडिया के लिए वेकेंसिज है, ओल इंडिया से मेल फीमेल बहुत कंडिडेट अपलाई कर सकते है अपलाई करने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी आवेदन सुल्क जमा नहीं कराना होगा आप इस बढ़ती के लिए बिना किसी आवेदन सुल्क के अपलाई कर सकते हो अपलाई करने के लिए एजुकेशन में 8 वी पाथ या 10 वी पाथ या डिग्री या फिर डिपलोमा होना जरूरी है दोस्तों अगर आप भी इन पोस्ट के लिए इंट्रेस्टिड हो और अपलाई करना चाहते हो तो अपलाई करने से पहले आपको जानना होगा इन पोस्ट का इलिजबिल्टी क्राइटेरिया एज लिमिट, सेलेक्शन पोर्सेस, एपलिकेशन फीज, सेले पैकेज और जानना होगा आप इस भर्ती के लिए कैसे अपलाई कर सकते हो और कब से कब तक अपलाई कर सकते हो जो कि ये complete details आगे इस वीडियो में मैं आपको ओफिसन नोटिपिकेशन के दवारा step by step provide कराने जा रहा हूँ तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए बने रही है इस वीडियो में हमारे साथ अंतर्थ दोस्तों आपके सामने इस भर्ती का ओफिसन नोटिपिकेशन इसके दवारा मैं आपको इस भर्ती की complete जानकारी step by step provide कराने जा रहा हूँ तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए या बर्ती government of majoram directorate of social welfare and tribunal affair के अंतरगत होने जा रही है job location है majoram बट ओल इंडिया से male female boss candidate apply कर सकते है बात कर लेते हैं किया पर किस post के लिए कितनी vacancies इने के लिए है apply करने के लिए क्या eligibility होना जरूरी है पर जे कोडिनेटर vocational counselor के लिए 10 vacancies जा है से लिए आपको मिनने वाले है 15,000 रुपे पर मन apply करने के लिए education में graduate degree साथी साथ experience होना जरूरी है और उसी के साथ computer knowledge भी होना जरूरी है accountant color के लिए 10 vacancies जा है सेल लिए आपको मिनने वाले है 10,000 रुपे पर मन apply करने के लिए graduate degree साथी साथ computer knowledge होना जरूरी है cook की अगर बात की जाए तो sports पर 10 vacancies जा है 8,000 रुपे सेल लिए के मिनने वाले है 8,000 रुपे लिए आठी पास candidate apply कर सकते है चोकिदार के लिए 20 vacancies जा है सेल लिए आपको मिनने वाले है 4,100 रुपे पर मन 8,000 रुपे पर जाए अठी पास candidate apply कर सकते है super के लिए 10 vacancies है सेल लिए यहाँ पर भी 4,100 रुपे पर मन आपको मिनने वाले है और apply करने के लिए 8,000 रुपे अठी पास candidate होना जरूरी है director doctor डौक्टर के लिए यहाँ पर 11 वेकिंसी जया, डौक्टर के लिए 5500 रुपे आपको सेल लेके रूम में मिनने वाले हैं। अप्लाइ करने के लिए डौक्टर होना जरूरी है या फिर MBBA डिगरी होना जरूरी है। बात आती है साइकोलोजिस्ट पोस्ट के लिए इस पोस्ट के लिए 5 वेकेंसी या से लिए आपको मिनने वाले है 12500 रुपे परमन अप्लाई करने के लिए गर्जेट डिगरी 7-7-3 साल का एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है अब बात कर लेता है स्किल्ट ट्रेनर पार्ट टाइम या कंप्यूटर ओपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टन कोस्ट के लिए इस पोस्ट के लिए एक वेकेंसी है दस्वी के साथ 7-3 साल का डिप्लोमा होना जरूरी है वो भी कंप्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग के अं जरूरी है स्वी के लिए एक वेकेंसी है याँ पर भी दस्वी पास प्लस डिप्लोमा होना जरूरी है वायरमेन के लिए एक वेकेंसी है और याँ पर भी दस्वी प्लस दो साल का डिप्लोमा वायरमेन आइटा के अंतरगत होना जरूरी है जनरल कोर्पेंटर के लिए एक पर मंत बात आती है नर्स पोस्ट के लिए तो इस पोस्ट के लिए 40 वेकेंसी जिने के लिए है अपलाई करने के लिए A&M कम्पलेट होना जरूरी है और से लिए आपको मिनने वाले है गराजार उपे पर मंत वाड़ गाई के लिए 20 वेकेंसी है सेल लिए 11,000 उपे पर मंत आपको मिनने वाले है apply करने के लिए 8 पास होना जरूरी है साथ साथ experience भी होना जरूरी है पिर editor के लिए 10 वेकेंसी है पिर editor के लिए 10 वेकेंसी है दोस्तो अब बात कर लेते हैं, कि आपका selection यहाँ पर किस बेस पर होगा, आपका selection इंट्रू के आदार पर होगा, यहाँ पर कोई भी exam नहीं होगा, किवल इंट्रू के आदार पर ही आपका selection किया जाएगा, apply करने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी application fee जमा नहीं करानी होगी आप इस भर्षी के लिए बिना किसी application fee के apply कर सकते हो apply करने के लिए minimum age 21 साल लखी गई है maximum age 35 साल लखी गई है यहाँ पर अपर age में 80ST candidate को 5 साल की छूट मिनने वाली है age limit आपकी count होने वाली है 7 no.2020 बात पर लेते हैं कि आप इस भर्षी के लिए कैसे apply कर सकते हो आप इस भर्षी के लिए offline आवेदन कर सकते हो offline आवेदन करने के लिए आपको application form डाउनलोड करना होगा application form का link मैं इस video के description में देने जा रहा हूँ महाँ से आप application form डाउनलोड कर सकते हो और फिर fill up कर सकते हो fill up करने के बाद आपको उसके साथ में required document अटेच करने है required document अटेच करने के बाद आपको application form सेंड कर देना है official address पर live date से पहले live date है 27 no.2020 जिया दोस्तो आप इस भर्षी के लिए 27 no.2020 तकी apply कर सकते हो दोस्तो ये किस भर्षी की complete जानकारी अगर अब भी आपको और जाद जानकारी चाहिए तो आप इस notification को डाउनलोड कर सकते हो इस notification का लिंक मैं इस वीडियो के description में देने जा रहा हूँ मासे आप इस notification को डाउनलोड करके इस भर्षी की complete जानकारी आशन से प्राप्ट कर सकते हो और फिर apply कर सकते हो दोस्तो अगर आपके मन में इस भर्षी से related कोई भी सवाल हो तो आप हमें comment के जरिये पूछ सकते हो आई हो प्याई वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और share जरूर करें अगर आपने भी तक हमार चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमार चैनल को subscribe कर ले क्योंकि आगे भी हम आपके लिए एसी बड़ी बढ़ती की update लेकर आने वाले है डेली बेसिस पर